जिन लोगों का जन दिन 31 अगस्त को है उन्हें हम सबकी तरफ से जन दिन की हारदिक शुब कामनाएं आने वाले वर्ष में आपके स्वास्त्य में सुधार होगा धन की स्थिती आपकी कुल मिलाकर ठीक रहेगी परिवार में कोई शुब और मंगल कार्य भी हो सकता है आतिके मामलों में अभी थोड़ा विलंब रहता हुआ दिख रहा है क्या करेंगे पूरे साल भर भगवान भैरव की अगर आप उपासना करें तो ये वर्ष आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा आज की जिग्यासा है कि अगर कुंडली नहीं है तो किस प्रकार लड़के और लड़की के विवाह का मिलान करना चाहिए देखिए अगर कुंडली नहीं है तो अंक जोतिश की सहायता लीजिए जन्म की तारीक से और भाग्यांक से कुंडली मिलाने का प्रयास करिए अगर वो भी संभव ना हो तो हस्त रेखा देखिए और हाथ की रेखाओं को देख करके कुंडली मिलाईए और आप जो केवल नाम से कुंडली मिलाते हैं कि लड़के का नाम फला है लड़की का नाम फला है तो उससे शादी कर दो क्योंकि नाम से मिल रही है केवल नाम से विवाह मिलान करना बिलकुल भी उचित नहीं होता इसके परिदाम अक्सर गलत ही साबित होते हैं अगर किसी तूटे रिष्टे को आप जोड़ना चाहते हैं आपका बड़ा करीबी बड़ा प्रिय रिष्टा था तूट गया आप उसे जोड़ कर बेहतर करना चाहते हैं तो क्या करेंगे? रोज सवेरे भगवान शिव को गुड मिला हुआ जल अरपित करियेगा और प्राथना करियेगा कि आपका रिष्टा जुड़े दोनों समय हनुमान चालिसा का पाठ करियेगा और प्राथना करियेगा पूजा स्थान पर लाल कपड़े में बाध करके एक या दो या तीन जितना भी संभव हो तांबे का सिक्का रख दीजिएगा अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके तूटे हुए रिष्टों के जुड़ जाने की संभावना निश्चित रूप से बन जाएगी देखिए भाध्रपद के महीने में जितना संभव हो आप पीले रंके वस्त्र धारण करिये इससे आपका मन और आपका स्वास्थ्य दोनों बढ़िया रहेगा और मन प्रसन रहेगा मन प्रफुलित रहेगा तो जितना संभव हो भाद्रपद में पीले रंके वस्त्रों का प्रियोग आपको करना चाहिए